जब भी देश में समाजिक न्याए की बात हुई है बिहार ने लीड ली है आपने लीड ली है और यह आपकी जिम्मेदारी है क्योंकि देश आपके और देखता है राहुल जी आपने कन्या कुमारी से कश्मीर तक यात्रा कर दी मगर देश का जो राजनेतिक सेंटर है सोशल जस्टिस का जो सेंटर है जहां से समाजिक न्याए की लड़ाई शुरू होती है वहाँ से तो आपकी यात्रा गई नहीं बिः़ार से आपकी यात्रा गई नहीं असाम से आपकी यात्रा गई नहीं तो बहुत लोगों ने हमें कहा कि एक यात्रा नौर्थीज से लेकर महराष्ट्रा तक होनी चाहिए और हमने बात मान ली इसलिए आज हम आपके सामने खड़े हैं बिहार में से अब ये यात्रा भारत जोड़ो न्याई यात्रा निकलने जा रही है शुरुआद मनिपूर में की वहां अपने बीजेपी की जो विचार धारा है उसको अपनी आँखों से देखा मनिपूर को दो भागों में बाड़ दिया है भाई को भाई से लड़ा दिया है और पूरा प्रदेश 6-7 महीने से जलता जा रहा है दुख की बात है कि हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री आज तक मनिपूर नहीं गए शर्म की बात है आज तक हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री मनिपूर नहीं गए मनिपूर जल रहा है लोग मारे जा रहे हैं घर चलाए जा रहे हैं मगर आज प्रधान मंत्री वहां आज तक नहीं पहुंचे तो यह देश की आलत है अब बिहार में हमारा क्या लक्ष है इस यात्रा में हमने न्याय शब जोड़ दिया है भारत जोड़ो न्याय यात्रा और सच्चा यह है कि आज के हिंदुस्तान में गरीब व्यक्ति को ना आर्थिक न्याय मिलता है न्या समाजिक न्याय मिलता है तो इसलिए हमने न्याय की बात जोड़ी है मोदी जी की सरकार में दो तीन अरब पतियों को हिंदुस्तान का पूरा धन पकड़ा दिया जाता है चाहे वो एरपोर्ट हो पोर्ट्स हो इंफ्रस्ट्रक्चर हो हस्पताल हो युनिवर्सिटी हो सारा का सारा दो तीन बड़े उद्योग पतियों को पकड़ा जाता है मगर जो हाथ से काम करता है मजदूरी करता है जो किसान खेती करता है उसकी सरकार मदद नहीं करती है उसके लिए बैंक के दर्वाजे बंद है और उसके लिए नोट बंदी और जी एस्टी है अरब पतियों के लिए बैंक के दर्वाजे खुले प्रधानमंत्री का अपसर खुला का ओफिस खुला सरकार के सारे के सारे दर्वाजे उनके लिए खुले तो ये बात हम आपके सामने रखना चाहते हैं बिना समाजिक नियाए और आर्थिक नियाए के ये देश प्रगती कर ही नहीं सकता है ये खोकले शब्द हैं ये जो विकास की बात करते रहते हैं समाजिक नियाए के बिना आर्थिक नियाए के बिना ये काम किया ही नहीं जा सकता है अंत में मैं आपको एक उधारन देना चाहता हूं पूरा देश जानता है कि देश में सबसे बड़ी आबादी ओबी सिवर की होती है तक्रीबन पचास परसेंट ओबी सिवर की आबादी है 15 परसेंट दलित है 12 परसेंट आदिवासी है तक्रीबन 15 परसेंट माइनॉरिटी है यह सचाई है देश के यहां जो ओबी सिवर के लोग बैठे है मैं आपको बताना चाहता हूं कि हिंदुस्तान की सरकार को 90 आये सबसर चलाते हैं देश का पूरा का पूरा बजेट हर रुपिया यह लोग निर्ने लेते हैं डिफेंस में कितना पैसा जाएगा स्वास में कितना जाएगा किसानों को कितना मिलेगा यह 90 अपसर यह सारे के सारे निर्ने लेते हैं इनके बिना बजेट का एक रुपिया नहीं बाटा जा सकता और मैं बिहार के OBC से कहना चाहता हूँ फिक्षड़े वर्क के लोगों से कहना चाहता हूँ इन 90 अपसरों में से OBC वर्क के सिर्फ तीन है और अगर बजेट में 100 रुपे बाटा जाता है तो OBC वर्क के अपसर सिर्फ 5 रुपे बाटते हैं यह सच्चाई है और ये ओबीसिवर के साथ हो रही है गलितवर के साथ हो रही है आदिवासिवर के साथ हो रही है इसलिए हमने समाजिक नयाय का सबसे करांतिकारी काम करने का निर्ने ले लिया है भाई और बेनो इस देश को पता लग जाना चाहिए कि इस देश में OBC कितने हैं, दलित कितने हैं, आदिवासी कितने हैं, जेनरल कितने हैं उस काम को करने के लिए जाती जनगरना की ज़रूरत है, जाती जनगरना एक रांतिकारी कदम है, जिस दिन जाती जनगरना हो जाएगा, उस दिन देश के आदिवासियों को, दलितों को, पिछडों को सब को पता लग जाएगा, कि उनकी अबादी कितनी है, और फिर उससे पता लग जाएगा कि उनका हक कितना बनता है जब तक समाजिक न्याय के सवाल को हेड ओन नहीं लिया जाएगा तब तक ये देश आगे नहीं बढ़ सकता है तो यात्रा में दो तीन तरीके के न्याय के हम बात कर रहे हैं समाजिक न्याय और आर्थिक न्याय इनके बिना देश प्रगति नहीं कर सकता है और ये बात हम बिहार की जंता को बताने आए हैं और आपके दिल में इसके बारे में जो विचार हैं जो सोच है उसको भी हम यहां समझने आए हैं आपने इतने प्यार से मेरा स्वागत किया हजारों लोग आए आपने अपनी पूरी शक्ति अपना प्यार इस यात्रा में डाला हमारी मदद की इसके लिए मैं पूरे बिहार को दिल से धन्यवाद करता हूँ आप एक बात मत भूलिए जब भी देश में समाजिक नयाय की बात हुई है बिहार ने लीड ली है आपने लीड ली है और यह आपकी जिम्यदारी है क्योंकि देश आपके और देखता है जब समाजिक नयाय की बात होती है पूरा देश बिहार की और देखता है तो यह आपकी जिम्मेदारी है और यह आपको पूरी करनी पड़ेगी मैं भिहार के हर नागरिक से कह रहा हूँ देश को देश में प्रगति होनी है तो आर्थिक और समाजिक नयाय की ज़रुवत है और समाजिक नयाय को आपसे बहतर कोई नहीं समझता है देश में यह मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जैहिद